अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। Amulya Ratan, Amulya Ratan, Amulya Ratan.
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत Amulya Ratan में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अक्सर हम कई आदतों को अपना संस्कार व स्वभाव समझ लेते हैं, इतना गहराई तक उन्हें स्वीकार कर लेते हैं कि उन्हें परिवर्तन करने का हमें संकल्प भी नहीं आता, और हम यही सोचते हैं कि हम हैं ही ऐसे या हमारा नेचर ही ऐसा है, और वही संस्कार बार-बार विघ्न बनकर हमारी सफलता के बीच में बाधा बन जाती है। ऐसे गहरे संस्कारों को परिवर्तन हम कैसे करें, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 1 नवंबर 1981 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है सेवा की सफलता की कुंजी। परमात्मा कहते हैं, जो हैं ही खुदाई खिदमतगार, उन्हों को सदा स्वतः ही खुदा और खिदमत अर्थात बाप और सेवा दोनों साथ-साथ याद रहती ही हैं। वैसे भी आजकल की दुनिया में कोई किसका कार्य नहीं करता वह सहयोगी नहीं बनता तो एक दो को कहते हैं भगवान के नाम से यह काम करो, वह खुदा के नाम से यह काम करो, क्योंकि समझते हैं भगवान के नाम से सहयोग मिल जाएगा और सफलता भी मिल जाएगी।
बहुत अच्छी विधि है, क्योंकि भक्ति मार्ग में कोई भी काम किसी से कराना होता है, जैसे आजकल कोई पैसा भी भीख मांगता है तो भी कहता है खुदा के नाम पर इतना दे दे, मदद कर दे।
जी। जी।
तो परमात्मा कहते हैं खुदा के नाम पर अगर कोई करता है तो उसको सफलता तो अवश्य मिलेगी।
जी।
और आप बच्चे तो खुदा की याद में रह करके कोई खिदमत करते हो, खिदमत माना सेवा करते हो।
जी।
तो जब हम बाप और सेवा इन दोनों के बैलेंस से चलते हैं तो सफलता तो हमारे पीछे पीछे है।
तो परमात्मा कहते हैं बच्चे खुदा के खिदमत पर हम खिदमतगार हैं, इस स्मृति में रह करके सफलता प्राप्त करो। भक्ति मार्ग के अंदर लोग अगर कोई काम नहीं करता है तो कहते हैं खुदा के नाम पर कर दे भाई, तुमको सफलता मिल जाएगी, तुमको उससे कई गुना रिटर्न मिल जाएगा।
हम्म। जी।
तो इसलिए परमात्मा को खुदा कह करके उसको याद करते हैं और उसके नाम पर अगर कोई काम कर लेते हैं तो उसमें उनको सफलता भी मिलती है।
जी। परमात्मा कहते हैं कि जबकि अब तक सिर्फ भगवान के नाम से ही काम हो जाते, तो साथ में कार्य करने वाले बच्चों का हर कार्य तो सफल हुआ ही पड़ा है। इसलिए बाप दादा बच्चों को सदा सफलता मूर्त कहते हैं। सफलता के सितारे अपने सफलता द्वारा विश्व को रोशन करने वाले।
क्योंकि हम सबको परमात्मा से एक वरदान मिला है, सफलता आपका जन्म सिद्ध अधिकार है।
जी।
अगर हम परमात्मा के साथ कोई सेवा कर रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं, उनकी याद में कर रहे हैं, तो सफलता तो होनी ही है।
जी।
बहुत निश्चय होना चाहिए तो सफलता मुहूर्त हम बन जाएंगे। लेकिन परमात्मा की स्मृति जरूर रहनी चाहिए। अगर स्मृति को भूल करके याद भूल गई और फिर हम कर रहे हैं कोई काम, तो उसमें कुछ नुकसान भी हो सकता है।
जी।
इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि जब खुदा की याद में कोई कुछ कर लेता तो भी सफल हो जाता है। आप बच्चे तो खुदा के साथ रहते हो, तो साथ रहने वालों के हर कार्य में सफलता तो समाई हुई है।
हम्म। बिल्कुल।
इसलिए सफलता आपका जन्म सिद्ध अधिकार है, ये वरदान रूप में आपको मिली हुई है।
परमात्मा कहते हैं कि अगर चलते चलते कभी असफलता या मुश्किल का अनुभव होता है तो उसका कारण सिर्फ खिदमतगार बन जाते हो, खुदाई खिदमतगार नहीं होते। खुदा को खिदमत से जुदा कर देते हो। इसलिए अकेले होने के कारण सहज मुश्किल हो जाता, दूर दिखाई देता है। लेकिन नाम ही है खुदाई खिदमतगार, तो कंबाइंड को अलग नहीं करो।
कई बार हम ऐसे सोचते हैं हम ये कर रहे हैं, मैंने ये सेवा कर लिया, लेकिन खुदा की सेवा और उसके डायरेक्शन प्रमाण, उसकी श्रीमत प्रमाण हम कोई कार्य कर रहे हैं।
जी।
इसलिए परमात्मा एक बहुत सुंदर विधि बताते हैं, जो अपने लौकिक कार्यों में भी रहते हैं वो भी ये स्मृति में रखें कि ये एक सेवा भी परमात्मा ने मुझे दी है, मैंने तो उनको अपने जीवन समर्पित कर दी। कोई भी लौकिक परिवार को संभाल रहे हैं, लौकिक कार्य व्यवहार कर रहे हैं, अगर ये स्मृति रहती है कि खुदा ने मुझे इस सेवा के लिए निमित्त बनाया है, ये कार्य उन्हों का दिया हुआ है, तो हम खुदा को जुदा नहीं कर रहे हैं, साथ रख रहे हैं, और साथ हैं तो सफलता है।
हम्म।
अगर हमने केवल खिदमतगार बन करके सेवाएं की है, नौकरी की है, बिजनेस किया है और खुदा को याद नहीं रखा है, तो उसका सफलता कभी होगी कभी नहीं होगी।
बिल्कुल। हम्म।
इसलिए परमात्मा कह रहे हैं खुदा को जुदा नहीं करो सेवा से, कोई भी कार्य करो उसमें खुदा का साथ रखो।
हम्म। हम्म, परमात्मा कहते हैं कि सिर्फ सर्विस नहीं, लेकिन गॉडली सर्विस। इसी स्मृति से याद और सेवा स्वतः ही कंबाइंड हो जाती है। याद और सेवा का सदा बैलेंस रहता है।
जहाँ बैलेंस है वहाँ स्वयं सदा ब्लिसफुल अर्थात आनंद स्वरूप और अन्य के प्रति सदा ब्लेसिंग अर्थात कृपा दृष्टि सहज ही रहती है। इसके ऊपर कृपा करूं यह सोचने की भी आवश्यकता नहीं, हो ही कृपालु।
क्योंकि जहाँ बैलेंस है, बैलेंस ब्लिसफुल लाइफ बना ही देता है, आनंदमय जीवन हो जाती है।
जी।
खुद को भी ब्लेसिंग्स मिलती हैं और दूसरों को भी हम जैसे ब्लेसिंग्स दे देते हैं।
हम्म।
परमात्मा कहते हैं कि जो बाप और सेवा, याद और सेवा, ये दोनों साथ साथ होनी चाहिए। कई बार हम याद में बैठ जाते हैं, सेवा भूल जाती, सेवाओं में इतना बिजी हो जाते हैं तो याद भूल जाती, बैलेंस नहीं रहता।
जी।
हम सबको ये बहुत ध्यान देना है कि याद और सेवा, कोई भी सेवा करें उसमें परमात्मा की याद है, और जब हम याद के लिए समय देते हैं उसमें भी मनसा से शुभ भावनाओं की सेवा है।
जी।
तो परमात्मा कहता है अगर ये दोनों बैलेंस साथ साथ चलते हैं तो कभी भी कोई भी प्रकार की खिटपिट, अंदर की अशांति नहीं होती, ब्लिसफुल आनंदमय जीवन बन जाती, और साथ साथ आपके द्वारा अनेक आत्माओं को ब्लेसिंग्स मिलती हैं, कृपा होती है उनके ऊपर, और साथ साथ आपको भी कईयों की दुआएं मिल जाती हैं, आशीर्वाद मिल जाती है।
परमात्मा कहते हैं कि कई कहते हैं हमने क्रोध नहीं किया, लेकिन मेरे बोलने के संस्कार ही ऐसे हैं। इससे क्या सिद्ध हुआ? अल्पकाल के संस्कार भी स्वतः ही बोल और कर्म कराते रहते हैं। तो सोचो, अनादि ओरिजिनल संस्कार आप श्रेष्ठ आत्माओं के कौन से हैं? सदा संपन्न और सफलतामूर्त, सदा वरदानी और महादानी। तो यह संस्कार स्मृति में रहने से स्वतः ही सर्वप्रति कृपा दृष्टि रहती ही है। अल्पकाल के संस्कारों को अनादि संस्कारों से परिवर्तन करो तो भिन्न भिन्न प्रकार के विघ्न अनादि संस्कार इमर्ज होने से सहज समाप्त हो जाएंगे।
मध्यकाल के जो संस्कार देह मान वाले हैं वो तो बार बार इमर्ज होते रहते हैं, एक दूसरे के साथ रहते हैं, सेवाएं करते हैं, तो कहीं ना कहीं ऐसे कोई कर्म ऐसे हो जाते, कोई ऐसे बोल निकल जाते, कहते मैं चाहता नहीं हूँ, ये मेरे संस्कार हैं। तो परमात्मा कहते हैं ये आपके आदि अनादि संस्कार नहीं है, तो अभी के देहमान वाले संस्कार हैं।
हम्म।
जब ये अल्पकाल के संस्कार अपना प्रभाव डाल रहे हैं, अपना कर्म करा रहे हैं, तो आपके वो संस्कार, मैं तो मास्टर दाता विधाता भाग्य विधाता हूँ, जो संगम पर कलयुग के अंत में परमात्मा के द्वारा हमें संस्कार मिले, वो हमारे अनादि संस्कार हो गए, पूरे कल्प चल रहे हैं।
जी। हम्म।
उन संस्कारों को हम स्मृति में लाएं कि मेरे अनादि संस्कार कौन से हैं जो हमारे सदा काल के लिए चलते आए हैं।
जी।
उन संस्कारों के आधार से हम मास्टर दाता विधाता बन करके दूसरों पर कृपा करें, आशीर्वाद दें, न कि उनको कोई भी प्रकार से डिस्टर्ब कर दें।
जी।
तो परमात्मा अपने बच्चों को ये चाहते हैं कि वो अपने अनादि और आदि संस्कारों से सेवा करें तो इनको सदा सफलता मिलेगी।
ऐसा परमात्मा कहते हैं कि जब नाम से काम निकाल रहे हैं तो आप तो अधिकारी हो, आप लोगों की मेहनत कैसे हो सकती है? फिर छोटी सी गलती करते हो, जानते भी अच्छी तरह से हो, फिर क्यों करते हो? मजबूर बन जाते हो। सिर्फ छोटी सी गलती, मेरा संस्कार, मेरा स्वभाव, अनादिकाल के बजाय मध्यकाल के समझ लेते हो। मध्यकाल के संस्कार स्वभाव को मेरा संस्कार, मेरा स्वभाव समझना, यही गलती है। यह रावण का स्वभाव है, आपका नहीं है। पराई चीज़ को अपना मानना, यही गलती करते हो। मेरा कहने और समझने से मेरे में स्वतः ही झुकाव हो जाता है, इसलिए छोड़ने चाहते भी छोड़ नहीं सकते।
इस बात का बहुत ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जो मध्यकाल के संस्कार हैं, जो द्वापर युग जब प्रारंभ हुआ उस समय देह अभिमान के कारण कई संस्कार ऐसे बन गए जो हमारे देख देखने का, बोलने का, चलने का तो देह अभिमान वाला संस्कार बन गया, जो रावण की देन है।
जी।
परमात्मा कहते हैं मेरे संस्कार जो कह रहे हो ये आपके नहीं हैं, ये तो रावण ने आपको दे दिए, देह अभिमान से आपके पास आ गए।
जी।
आपके जो निजी संस्कार ईश्वरीय संस्कार हैं वो अनादि संस्कार, पवित्र संस्कार हैं, शुद्ध संस्कार हैं। उन संस्कारों को अपना कहो, इसको अगर मेरा कहोगे तो मजबूर हो जाओगे, फिर मेहनत करनी पड़ेगी, सफलता नहीं मिलेगी। भगवान का नाम लेकर के लोग सफलता प्राप्त कर रहे हैं और आप बच्चे भगवान के साथ रह करके अगर मेहनत का अनुभव कर रहे हो, सफलता नहीं हो रही है, तो ज़रूर कहीं तो कोई गलती हो रही है। वो गलती यही है कि हम अपने जो मध्यकालीन संस्कार हैं उनको समझ रहे हैं मेरे संस्कार हैं। मेरे संस्कार के कारण कहीं कहीं ऐसे बोल देंगे, कटु वचन निकल जाएगा, कोई को डिस्टर्ब कर देंगे, कहेंगे मैं चाहता नहीं था, मेरा संस्कार ऐसा है, मेरी नेचर ऐसी है।
हम्म।
परमात्मा कहते हैं ये नेचर तेरी नहीं है, ये तो देहमान वाली नेचर है, रावण की नेचर है।
हम्म।
तुम्हारी नेचर तो शांति की है, पवित्रता की है, सुख की है। उस अनादि नेचर को, ईश्वरीय नेचर को इमर्ज करो और ये जो मध्यकाल की नेचर है उसको पराई समझ करके छोड़ दो। अगर उसको छोड़ दोगे तो आपको सफलता मिलेगी और आपके बड़े अच्छे संबंध बन जाएंगे, सबके साथ स्नेह रहेगा, कहीं टकराव की स्थिति नहीं बनेगी।
बिल्कुल।
तो अपने अनादि संस्कारों को इमर्ज करो और मध्यकालीन संस्कारों को मर्ज कर दो।
बिल्कुल। बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि सदा याद रखो, खुदाई खिदमतगार हैं। मैंने किया नहीं, खुदा ने मेरे से कराया।
इस एक स्मृति से सहज ही सर्व विघ्नों के बीज को सदा के लिए समाप्त कर दो। सर्व प्रकार के विघ्नों का बीज दो शब्दों में है। वह कौन से दो शब्द हैं? एक अभिमान और दूसरा अपमान। सेवा के क्षेत्र में विशेष विघ्न इन दो रास्तों से आता है। या तो मैंने किया, यह अभिमान और अपमान की भावना भिन्न भिन्न विघ्नों के रूप में आ जाती है। जब है ही खुदाई खिदमतगार, करन करावनहार बाप है, तो छोटी सी गलती है ना। इसलिए कहा जाता है कि खुदा को जुदा नहीं करो, सेवा में भी कंबाइंड रूप याद रखो, खुदा और खिदमत।
अगर ये स्मृति रहती है, करण करावनहार परमात्मा है, वो करा रहा है, मुझे निमित्त बनाया है, तो हम उसको कभी अलग नहीं करेंगे, साथ है, वो कराने वाला है। हम बहुत निमित्त भाव से निर्माण होकर के करेंगे, उसमें कभी भी अभिमान नहीं आएगा कि मैंने किया है, मैं करता हूँ, क्योंकि जिसको अभिमान होता है उसका जरा भी कोई करेक्शन कर देगा तो उसको अपमान फील होगा।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि छोटी सी भूल तुमने की कि समझते हो मैं कर रहा हूँ और मैंने किया, मैं इसके निमित्त हूँ, जहाँ मैं आ गया वहाँ पर अभिमान पैदा हो गया। और अभिमान वाला जरा भी थोड़ा भी बुद्धि का अभिमान भी होता है, समझ का अभिमान होता है, अनुभव का अभिमान होता है, वो समझता मैं तो अनुभवी हूँ, मैंने तो इतना समय से किया हुआ, ये करेक्शन कर रहा है, ये मुझे कह रहा है, अपमान फील होता है, ये कौन होता है।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है जहाँ विघ्न आ रहे हैं उसका कारण है तुमने खुदा और खिदमत दोनों को अलग कर दिया, साथ साथ करो। मैं खुदाई खिदमतगार हूँ, खुदा ने मुझे इस सेवा के निमित्त बनाया है, उसने कराया, वो कराने वाला है, मुझ मैं कभी भी अभिमान में ना आऊँ, मैंपन का अभिमान ना आए तो अपमान की फीलिंग भी नहीं आएगी। यही दो भूलें जो हो रही हैं उससे आत्मा गिरती कला में जा रही है, रुकावटें आ रही हैं।
जी।
परमात्मा हम सबको कहते हैं वो नम्रचित बन करके, निरहंकारी बन करके सेवाएं करो, उसमें सफलता मिलेगी।
हम्म। बिल्कुल।
अभिमान और अपमान की फीलिंग आ गई तो कहीं पर भी टकराव की स्थिति पैदा हो जाएगी।
परमात्मा कहते हैं कि लौकिक में भी कोई पद वाले के साथ काम करते हैं, उनको भी कितना नशा रहता है। प्राइम मिनिस्टर के प्राइवेट सेक्रेटरी को भी कितना नशा रहता। तो आप किसके साथ हो? ऊंचे ते ऊंचे बाप के साथ। और फिर उसमें भी विशेषता यह है कि एक कल्प के लिए नहीं, अनेक कल्प यह पाठ बजाया है और सदा बजाते ही रहेंगे, बदली नहीं हो सकता। ऐसे नशे में रहो तो सदा निर्विघ्न रहेंगे।
बहुत अंदर का नशा चाहिए कि कल्प कल्प में भगवान के साथ पार्ट बजा रहा हूँ।
जी। जी।
संगम युग पर जिसको ये नशा रहता है ना कि मैं तो कल्प कल्प उसका साथी बना हूँ, उसने चुना है, उसने अपनी सेवा में साथी बनाया है, सहयोगी बनाया है, तो वो जो नशा है ना वो कभी भी कोई भूल नहीं कराता। कल्प कल्प के हम साथी हैं भगवान के, उसने हमें ये सेवा दी है, उसने अपना साथी बनाया है। आज कोई भी बड़े आदमी का पीए भी होता है ना, उसको भी रहता है मैं ये करता हूँ, मैं नहीं करूँगा तो फाइल मेरी ऊपर इनकी नहीं जाएगी, वो भी बीच में अपने नशे में रहता है। तो परमात्मा भी हम सबको कहते हैं आपको भी ये बहुत अलौकिक नशा होना चाहिए कि कल्प कल्प, इस कल्प में तो हम बजा ही रहे हैं, लेकिन हर कल्प ये भाग्य हमको मिलेगा जो भगवान के घर में रहेंगे, भगवान के साथ सेवा करेंगे, उनके हर कार्य में हम मददगार बनेंगे।
हम्म। जी।
तो ये जब नशा रहता है तो छोटी-छोटी बातें फील नहीं होती है। कभी भी कोई कुछ अपमान कर दे, कभी कोई बात हो जाए तो ऐसे लगता है छोड़ो इन बातों को, हम तो भगवान की सेवा में हैं।
हम्म। वैसे परमात्मा कहते हैं कि जो सदा बाप के प्यारे हैं उनकी निशानी है स्वतः याद। प्यारी चीज़ स्वतः सदा याद आती है ना, तो यह कल्प कल्प की प्रिय चीज़ है। एक बार बाप के नहीं बने हो, कल्प कल्प बने हो, तो ऐसी प्रिय चीज़ को कैसे भूल सकते? भूलते तब हो जब बाप से भी अधिक कोई व्यक्ति या वस्तु को प्रिय समझने लगते हो। अगर सदा बाप को प्रिय समझते तो भूल नहीं सकते। यह नहीं सोचना पड़ेगा कि याद कैसे करें, लेकिन भूले कैसे, यह आश्चर्य लगेगा।
जिससे भी प्यार होता है ना, उसकी याद नेचुरल होती है।
जी।
तो अगर हमारा परमात्मा से सच्चे दिल का प्यार है, कल्प कल्प हम उसके प्रिय होकर के रहे हैं, तो हम कभी भी ये नहीं कहेंगे कि मैं क्या करूं, मुझे याद नहीं रहती।
जी। जी।
परमात्मा कह रहे हैं अरे आपको भूलने में मुश्किल होना चाहिए, कैसे भूल सकते हैं हम? उसके साथ हमारा इतना श्रेष्ठ पार्ट चल रहा है, कल्प कल्प हम उसके साथ इतनी पालना ले रहे हैं, पढ़ाई पढ़ रहे हैं, उसके साथ सेवाएं कर रहे हैं, तो उसके साथ अगर हमारा जिगरी प्यार है तो प्यार में उसकी याद नेचुरल रहती है। परमात्मा यहाँ कह रहे हैं कि अगर आपको याद नहीं रहती है तो ज़रूर इससे भी प्यारी वस्तु या व्यक्ति कोई है जहाँ पर आपका ध्यान जा रहा है। वो व्यक्ति अच्छा है, वो वस्तु अच्छी है, तो प्यार कन्वर्ट हो रहा है। परमात्मा के सिवाय इससे अच्छी चीज़ कौन सी हो सकती है जिसमें आपकी बुद्धि जा रही है? तो अगर कहीं जा रही है तो करेक्शन करनी चाहिए, क्यों जा रही है?
हम्म।
क्या उससे भी अच्छा कोई है? उससे भी ज़्यादा प्राप्ति कराने वाला कोई देहधारी हो सकता है? अगर नहीं हो सकता है तो प्यार बट क्यों गया?
हम्म।
और अगर प्यार बटेगा नहीं, एक में प्यार सच्चे दिल का होगा तो उसकी याद तो नेचुरल रहनी चाहिए, उसमें मेहनत होनी नहीं चाहिए। ये उसके लिए तो ये कहना चाहिए मैं उसको भूलूं कैसे, वो तो मेरे दिल में बसा हुआ है, मेरे नैनों में है। जैसे माँ बाप अपने बच्चों के लिए जो बहुत प्यारे लौली होते हैं, वो तो मेरे नैनों में बैठे हों, तो मेरे दिल में है, एक सेकंड भी मैं उसको नहीं भूलती, ऐसे माताएं कहती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब बच्चे लौकिक में कोई माँ बाप अपने बच्चों को इतना प्यार करते, हमारे साथ तो बाबा स्वयं हम उसके बच्चे बन गए, वो हमको इतना प्यार कर रहा है, प्यार का सागर है, तो उसकी याद भूल कैसे सकते हैं?
जी। वैसे परमात्मा कहते हैं कि मधुबन निवासी फोटोस्टेट कॉपी हैं।
जैसे बाप वैसे बच्चे। मधुबन है मशीन और मधुबन निवासी है फोटो। तो आपके हर कर्म विधाता की कर्म रेखाएं बताएं। कर्म द्वारा ही भाग्य की लकीर खींचते हो, तो आप सबका हर कर्म श्रेष्ठ भाग्य के कर्म की लकीर खींचने वाला हो। जैसे बाप दादा का हर कर्म स्व के प्रति और अनेकों के प्रति भाग्य की लकीर खींचने वाला रहा, ऐसे ही बाप समान।
क्योंकि परमात्मा हम सबको अपने समान बनाना चाहते हैं, इसलिए फोटोकॉपी का बहुत सुंदर मिसाल दे रहे हैं।
जी।
और ये जब महावाक्य उच्चारण किए उस समय माउंट आबू में मधुबन के अंदर हेडक्वार्टर में एक मशीन फोटोकॉपी आई, पुरानी मशीन थी और उस समय वो थी जो प्लेट बनाते थे और प्लेट के ऊपर कागज़ चिपका देते थे।
जी।
तो बाबा को भी दिखाया कि ये मुरली हम लेके गए, कॉपी ऐसे बना करके बाबा वही मुरली सेम ले आए।
जी।
तो बाबा ने देखा और फिर इस पर मुरली चलाई कि देखो फोटो कॉपी मशीन भी सेम फोटो करके देती है, जो आपने उस पर रखा वैसा ही दूसरी कॉपी तैयार हो गई।
जी।
तो ये मधुबन मशीन है और मधुबन निवासी जो हैं वो उसकी फोटो कॉपी हैं। ब्रह्मा बाबा की फोटो कॉपी आपको बन करके रहना है।
जी।
जैसे ब्रह्मा बाबा ने कर्म से भाग्य बनाया अनेकों का, ऐसे ही आपके जो श्रेष्ठ कर्म हैं वो अनेकों का भाग्य बनाने वाले हों। ऐसी कॉपी बनो जैसे ब्रह्मा बाबा ने सब प्रैक्टिकल करके दिखाया, ऐसे आप बच्चे भी कर्म द्वारा उनका भाग्य ऊंचे से ऊंचा बना दो। तो इसलिए परमात्मा हमको कह रहे हैं, जैसे भगवान को कहते हैं, ब्रह्मा को कहते हैं, दाता है, विधाता है, भाग्य विधाता है, तो ऐसे आप बच्चों को भी फोटोकॉपी बनना है।
परमात्मा कहते हैं कि मधुबन वालों का सदा एक निजी संस्कार इमर्ज रूप में होना चाहिए। वह कौन सा? कर्म में सफलता पाने के लिए ब्रह्मा बाप का निजी संस्कार कौन सा था? जो आप सबका भी वही संस्कार हो। हाँ जी के साथ साथ पहले आप, पहले मैं नहीं, पहले आप। कोई भी स्थान में पहले बच्चे, हर बात में बच्चों को अपने से आगे रखा, जगदम्बा को अपने आगे रखा। पहले आप वाला ही हाँ जी कर सकता है। इसलिए मुख्य बात है पहले आप, लेकिन शुभ भावना से, कहने मात्र नहीं, लेकिन शुभ चिंतक की भावना से।
दूसरों को आगे बढ़ाने के लिए बहुत बड़ी दिल चाहिए।
जी।
कई बार हम लोग सेवा साथियों को आगे नहीं बढ़ाना चाहते। हमारे साथ मान लो तीन चार लोग डिपार्टमेंट में सेवा कर रहे हैं, तो जहाँ पर कोई बुलावा होगा, जहाँ कोई सेवा होगी, जहाँ कोई महिमा होगी, सब में हम आगे जाएंगे, हम करें, हमारा नाम हो, क्योंकि मैं इंचार्ज हूँ। परमात्मा यहाँ सिखा रहे हैं, ब्रह्मा बाबा इतनी बड़ी हस्ती, सब कुछ ब्रह्मा बाबा के द्वारा इतना बड़ा कार्य चला, स्थापना हुई, ब्रह्मा बाबा ने कभी भी अपने को आगे नहीं किया, जगदम्बा को आगे किया।
जी।
ये बच्चे सब कर रहे हैं, बच्चों के द्वारा हो रहा है, या शिव बाबा कर रहा है, वो कराने कराने वाला है, या मेरे बच्चे कर रहे हैं। बाबा ने हमेशा जगत अम्बा माँ को आगे रखा, हर सेवा में, हर कार्य में, जहाँ भी कोई महिमा आई, कहीं बात हो गई ये सेवा की, मम्मा आगे, मम्मा कर रही है।
जी।
तो ऐसे ही बाबा हमको सिखा रहे हैं कि अगर हाँ जी करके सेवा ले लेते हो, ठीक है करो, लेकिन दूसरों को भी आगे बढ़ाओ, अपने से आगे करो।
जी।
आप उनकी महिमा माना आपकी महिमा। ये दादी जी की बहुत बड़ी विशेषता थी, दादी प्रकाश मणि जी की।
हम्म। जी।
वो हमेशा दूसरों को अपने से आगे रखते थे, तुम मेरे से बहुत अच्छा करता है, बहुत अच्छा करता है। तो ऐसे करके हम लोगों को आगे बढ़ा दिया, लेकिन आगे बढ़ाते हुए वो पीछे नहीं रही और आगे ही रही।
हम्म। जी।
ऐसे ब्रह्मा बाबा भी आगे बढ़ाया बच्चों को, लेकिन नंबर वन तो चले गए।
बिल्कुल।
ऐसे ही हम सबको सिखा रहे हैं, इसमें फॉलो करो, इसकी फोटोकॉपी बनो, कि दूसरों को पहले आप कह करके उनको आगे बढ़ाओ।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे याद और सेवा के बैलेंस द्वारा हम खुदाई खिदमतगार बने और विश्व की सेवा करें। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में परमात्मा ने कहा कि सदा स्मृति रहे कि हम खुदाई खिदमतगार हैं, तो हर कदम पर सफलता स्वतः होती रहेगी। परमात्मा ने कहा कि हमें अपने मध्यकाल के संस्कारों को अनादि संस्कारों से परिवर्तित करना है, तो भिन्न-भिन्न प्रकार की बाधाएं सहज समाप्त हो जाएंगी। परमात्मा ने कहा कि हमें ब्रह्मा बाप समान उनकी फोटोकॉपी बनना है और सदा पहले आप का पाठ स्मृति में रखना है। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्तवाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, सफलतामूर्त बनने के लिए खुदाई खिदमतगार नाम सदा याद रहे तो सेवा में खुदाई जादू भरा हुआ होगा। सर्व के प्रति कृपा दृष्टि रखने के लिए वरदानी और महादानी ये संस्कार स्मृति में रहे। बाप याद नहीं आता माना मोह है। बाप की याद से प्रवृत्ति का कार्य भी सहज हो जाएगा क्योंकि शक्ति मिलती है। सर्व प्रकार के विघ्नों का बीज अभिमान और अपमान।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G.
इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood studio से संपर्क करें।